नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अभी शेक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ट्रैवल लॉग्स इस वीडियो में मैं आपको लेके चलने वाला हूँ दिली से मुरादाबार तक के सफर पे और मैं यूज करने वाला हूँ नैशनल हाईवे 9 तो चलिए इस जर्नी क करते हैं स्टार्ट और वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले सब्सक्राइब का बट्रन जरूर दबाएं जो नैशनल हाईवे 9 बनाया गया है वह पांच नैशनल हाईवे इसको मर्च करके बनाया गया है पुराना नैशनल हाईवे NH 24 जो दिल्ली से स्टार्ट होकर रामपूर तक होगा करता था NH 87 जो रामपूर से स्टार्ट होकर रुदरपूर पे खतम हो जाया करता था NH 74 जो रुदरपूर से ही स्टार्ट होता था और सितार गंज और खाटिमा पे खतम हुआ करता था और NH 125 जो टनकपुर से स्टार्ट होकर और पिथोड़ागर पर खतम हुआ करता था इन सब पांच हाइवेज को मिला के एक हाइवे बनाया गया है जिसको NH 9 बोलते हैं मैंने जो अपनी जर्नी स्टार्ट करिया है दिल्ली में अक्षर धाम को रेफ्रेंस पॉइंट मान कर स्टार्ट करिया है तो अक्सर धाम से मैंने दिल्ली मेर्ट Express व्यड़े चलना है स्टार्ट किया दिल्ली मेर्ट Express व्यड़े पे मुरादाबाद जाने के लिए एक कट आजाता है यहाँ देख रहे होगे हापूड के लिए लिखा हुआ है यहाँ से आपको left turn लेना है और अगर आप straight चले जाएंगे तो merit चले जाएंगे और यहां से आपको flyover के नीचे से आप मुरादाबाद जाएंगे तो अभी तक मैं चल रहता है दिल्ली merit express वे पे और यहां से जो start हो जाता है वो NH9 start हो जाता है और जो मुरादाबाद होते हुए खतम होता है उत्राखंड में पिथोरागड़ पर यह आप देख पार होंगे यहां पर लिखा हुआ हापड 28 किलोमेटर यही वाला रूट आपको लेना है मुरादाबाद जाने के लिए और यह नेशनल हाईवे 9 पे अरभम चल रहे है आप यहां से फरीदाबाद पलवल या बागपत के लिए भी जा सकते हैं यहां से आपको लेफ्ट लेना पड़ेकर देखिया आगे कट आएगा 500 मीटर पे यहां से कट आएगा पलवल जाने के लिए जो आप यहां से लेकर और पलवल भी जा सकते है यह आप देख पा रहे होंगे पलवल के लिए लेफ्ट और मुरादाबाद के लिए सीधे आपको जाना है तो दोस्ता अभी मैं पहुंच चुक हूँ पिलवल में और इस ही हाइवे पे मेरे को सीधे चलते रहना है आगे मुरादाबाद के लिए यह आप देख रहे होंगे मुरादाबाद 132 किलोमेटर यहां से दिखा रहा है पिलखोवा टाउन उतरप्रदेश के हापूर डिस्टिक में आता है और हापूर यहां से लगबख कुछ 22 किलोमेटर के दूरी पर है डॉक्टर कुमार विश्वास का जन्म पिलखोवा में ही हुआ था और इन्होंने अपनी जीवन की प्रारंबिक शिक्षा यहीं से ग्रहेंड की थी तो दोस्तो अब मैं पहुँच चुका हूँ अपनी जर्नी के पहले टोल प्लाजा पे और यह 86 टोल प्लाजा है जो कि पिलखोवा में ही पढ़ता है 86 टोल प्लाजा पे आपको 155 रुपे पे करने है सिंगल जर्नी के लिए इस टोल प्लाजा पे लगवग 18 गेट बना रखे हैं जिसमें से 9 आने के लिए हैं और 9 जाने के लिए हैं पिलखोवा क्रॉस करने के बाद मेरी जर्नी आगे बढ़ती है हापुड की और हापुड क्रॉस करने के बाद गड़ मुक्तेश्वर गड़ मुक्तेश्वर से और आगे 5 किलोमेटर जाने के पे ब्रिजगाट आता है जहां पर पावन गंगा नदी बहती हुई मिलती है अब मैं पहुचने वाला हूं गड़ मुक्तेश्वर गड़ मुक्तेश्वर यहां से लगबक 6 किलोमेटर की दूरी पे रहा है और आप यह साइन बोर्ड देख रहे हुँगे गड़ मुक्तेश्वर 6 किलोमेटर लिखा हुआ है और आगे जानके लेफ्ट अगर आप ले लेंगे तो गड़ मुक्तेश्वर अंदर सीटी में चले जाएंगे और यह जो NH9 है यह गड़ मुक्तेश्वर अंदर सीटी में नहीं जाता है आपको सीटी बाइपास कर देता है यह अभी तक की जर्णी में जो रोड की कंडिशन्स है वो बहुत ही अच्छी है बहुत ही स्मूथ रोड बनाई हुई है बहुत ही बढ़िया रोड बनाई हुई है गाड़ी बहुत अच्छी चलिए अभी तक दोस्तों अभी मैं पहुँचने वाला हुँ ब्रिजगाट और यह आप उपर साइन बोर्ड देख रहे होंगे ब्रिजगाट यहां से लगवग 5 किलोमेटर की दूरी पर है और जल्दी मैं ब्रिजगाट पहुच जाओंगा वहां जाके मैं आपको दिखाते हूँ गंगाजी के उपर बनावा पुराना फुल दोस्तों ब्रजगाट पहुचने से पहले यहाँ पर टोल्टेक्स पढ़ता है जिसे ब्रजगाट टोल्टेक्स प्लाजा बोलते हैं और यहाँ पर आपको 95 रुपे का भुक्तान करना पढ़ता है सिंगल जर्नी के लिए दोस्तों ब्रेजगाट टोल प्लाजा क्रॉस करने के बाद अब मैं बढ़ रहा हूँ ब्रेजगाट की और यह है आगे आप देख रहे होंगे लेफ्ट साइड में रेलवे का पुल जा रहा है जो गंगा नदी पर बना हुआ है और राइट साइड में सारे घाट बने हुआ है जहां पर सारे धालू स्नान करते हैं और गंगा मया की पूजा करते हैं तो जिस पुल पे भी मैं चल रहा हूँ जो आगे बस जारी है इसी पुल पे मैं चल रहा हूँ और ये पुल नया बना हुआ है पहले यहां पर केवल एक ही पुल हुआ करता था आने जाने के लिए जहां से वो ट्रक आ जा रहा है और एक ही पुल के कारण यहां पर बहुत जा लगा हुआ करता था ब्रिजगाट से मुरादाबाद लगबग 63 किलो मेटर 63 किलो मेटर ही रह जाता है यह आप बोर्ड पर देख रहे होगे तो दोस्तो अभी मैं आप पहुंचा हूँ गजरॉला और मुरादाबाद जाते हुए यह वो जगह है जहां पर आपको सारे मल्टी ब्राइंड रेस्टुडेंट स्मेंगे मेक डॉनाल्ड से लेके पीजा हाट के एफ सी और डॉम्नोस यह सारे रेस्टुडेंट के सिन रस्टूरेंट तो दोस्ता मैं पहुंच चुका हूं जोया जोया के फ्लाइवर पे और अगर आप यहां से लेटे हैं फ्लाइवर के नीचे से तो सीधे अम्रोहा के लिए जा सकते हैं दोस्ता फ्लाइवर बनने से पहले यहां पर जाम की इस्तिती बनी रहती थी लेकिन फ्लाइवर बनने के बाद आप बहुत ही स्मूथ ट्राफिक हो गया है आप आगे ट्रैवल कर सकते हैं दोस्ता मैं पहुचने वाला हूं मुरादाबाद और यहां से मैं लेफ्ट ले लूंँगा तो यहां से मुरादाबाद यहां से मुरादाबाद सेटी स्टार्ट हो जाती है और मैं मुरादाबाद में एंटर करने वाला हूँ और बिल्कुल सीदे जाके आप मुरादाबाद में एंटर हो जाएंगे यहां से मुरादाबाद सेटी की रिहार्ट शुरू हो गई है आप देख रहे होगे उचे-उचे फ्लैट्स बने हुए है रोड बहुत ही शांदार है मुरादाबाद को पीतल नगरी भी कहा जाता है क्योंकि यहां पर बहुत सारी फैक्टरीज और बहुत सारे कार खाने ऐसे हैं कि जो पीतल के बरतन बनाने में जिनको महारत हासील है और बहुत सारे पीतल के बरतन यहां से एक्सपोर्ट भी होते है अगर वीडियो अच्छे लगी हो गाई तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफेकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करें वीडियो कौन सा पार्ट अच्छा लगा है तो कमेंट सेक्षिन में ज़रूर लिक्की बताएं और मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट एक बढ़िया से वीडियो में तब तक के लिए बंदे मातरम जय हिंद